चो को घर में छुपकर रहना पड़ता है यहाँ से एक बहुत ही अजीब तरीके से स्टोरी अनफोल्ड होती है हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको फ्लावर सिंदैटी यह 2014 की एक हॉलिवड मुवी एक्स्प्लेंड करने वाल हो अगर आपको वीडियो अच्छ लगता है तो प्लीजे से लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारी कैरेक्टर कैथरिन ही हमसे बात कर रही थी वो कहती है कि लाइफ में कब क्या टर्न आ जाए इसके बारे में आप बता नहीं सकते है पहले तो हमारी लाइब बहुती परफेक्ट थी पर उसके बाद बहुती डेंजरस से टर्न आए अब यह सब क्या था यह हमें फ्लैश बैक में पता चलेगा हम कैथरिन की फैमिली देखते हैं जिसमें उसके छोटे से ट्वीन प्रदर और सिस्टर्स थे और एक बड़ा प्रदर था जिसका नाम था क्रिस्टोफर मदर का नाम था कोरिन और फादर का भी नाम क्रिस्टोफरी था फादर हमेशा अपने काम से ज़रा दूर रहते थे आज जो घर पर आये तो उन्हें देखका सब लोग बहुत ही एक्साइटेड थे फादर ने भी सब के लिए गिफ लाया था मदर के लिए उन्होंने एक बहुत ही एक्सपेंस से निकलेस लाया है इसके बाद वो बच्चों के साथ गार्डन में खेल रहे थे कैथरिन अपने फादर से बात करती है कहती कि आप इतना ज़ादा दूर मत जाया करिया वो उन्हें मिस करती है घर में सब लोग बीजी होते है और उस पर कोई भी धान नहीं दे पाता वो और कुछ बता बाती इससे पहले कोरिन अच्छी दरीगे से तयार होकर बाहर आकी वो एक्साइटेट थी क्योंकि फादर को प्रमोशन मिल गया अब वो और भी ज़ादा बीजी हो जाएंगे इस बात से गैधरिन को बहुत बुरा लगा वो अपसेट होकर अपने रूम में चली गई फादर उसे मनाने के लिए उसके पास आया एक बहुत ये एक्सपेंस्यों नेकलेश उसे गिफ्ट करते है फादर ने गाक में जो भी कर रहा हो इस सब कुछ हमारे फैमिली के लिए है नेक्सिन में हम देखते है कि इनके घर पर बड़े पार्टी थी फादर ज़रा लेट हो गया दोर पर नौक आई पर ये पुलिस की थी फादर का एक्सेडन हो चुका था और उनकी टेथ हो जाती है सब लोगों को बहुत शौक लगा ट्विंस को तो अपने फादर की बहुत ज़ादे याद आती थी कोरिन बहुत ज़ादा डिस्टब होने लगकी उसके पास पैसे भी नहीं थे कैथरीन ने पूछा क्या हम ठीक रहेंगे कोरिन गहती है मेरे पास कोई भी स्किल नहीं है मैं सुन्दर थी इसी वज़े से मेरे तुम्हारे फादर के साथ शादी हुई थी और वो कुछ ना कुछ करने का तो ट्राय कर ही रही है पैसे ना दे पाने की वज़े से कैथरीन का पहले क्लास भी छुट जाता है कोरिन ने बहुत सारे लेटर्स लिक कर इनने पोस्ट कर दिया थोड़े दिनों बाद कोरिन को लेटरस का रिपला आता है उसने फिर अपने सब बच्चों को कहा कि अब हम जाकर मेरे पैरंट्स के यहां रहने वाले बच्चे शॉक टोक है क्योंकि उन्हें कोरिन के पैरंट्स के बारे में पता ही नहीं था कोरी ने का मैंने मेरे पैरेंट्स के मर्जी के खिलाब शादी की थी तो इसी वज़े से वो हम पर बहुत गुस्सा थे अब वो फिर से उनके पास जाकर माफी माग लेगी सबको मना लेगी बच्चे ज़रा कन्फियूस थे क्योंकि यहां की पूरी लाइफ छोड़कर उन्हें वहाँ पर जाना पड़ेगा और कोरीन ने प्रामिस किया कि मेरी पैरेंट्स बहुत ही जादा रीच है यहां पर इनकी जो भी सब चीजे थी इससे जादा वो उन्हें पाई कर कर देगी क्योंकि वैसे भी यह लोन पे नहीं कर पाया तो इस वज़े से बैंक सारी चीजे इनकी ले लेगी इसके बाद एक कोरीन की सीटी में पहुँचे वहाँ पर उन्हें लेने के लिए कोई भी आया नहीं था वैसे रात में बहुत टाइम तब वाक करते करते वो कोरीन के घर पर आ गए कोरीन की मदर दर्वाजा खोलती है इसका नाम था ओलिविया ओलिविया ने कहा कि देखो बिल्ली अपने साथ क्या लेकर आई वो कोरीन को हमेशा बिल्ली बुलाया करती थी बच्पन से ओलिविया ने कोरीन को हेटी किया है क्योंग कोरिन अपने फादर से close थी ओलिवया ने बच्चों को एक उपर का कमरा दिया जहाँ अबर कोरिन की फादर उन्हें देखना पाए बच्चे घर में है ये एक secret था कोरिन अपने फादर को कुछ भी बताना नहीं चाहती थी अगर फादर ने पहले उसे माफ कर दिया इसके बाद उन्हें पता सकती है कोरिन ने समझा दिया कि मेरे फादर बहुत ही old है वो कभी में मर सकते है एक बार उन्हें अगर मुझे फिर से accept कर लिया फिर हम millionaire बन जाएगे हमें इस तरीके से रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी कोरिन ने कहा कि मैं दिन बर यहाँ पर नहीं रह सकती वो बीच-बीच में उन्हें मिलने के लिए आती रहेगी अगली सुबा ऑलिविया बच्चों के लिए खाना लेकर आए इसने कहा कि दिन बर तुम्हें खाना है मैं फिर से तुमसे मिलने के लिए नहीं आऊंगी या इस रूम में थोड़ा भी आवाज नहीं होना चाहिए अगर ट्विन्स को खेलना है तो उपर एटिक है वहाँ पर वो खेल सकते है बातरूम यूज करते वक कभी भी लड़का और लड़की एक साथ नहीं जाएंगे अलिविया ने कहा कि अगर तुम्हारे ग्रैंट फादर को पता चला तुम लोग यहाँ पर रह रहे हो तो बहुत ही बुरा होगा बच्चे फिर उपर एटिक देखने के लिए के क्वीन्स कोई जगा खेलने के लिए अच्छे ही नहीं लगती है पर इनके पास कोई पी आप्शन नहीं था इसे ज़रा इंटरस्टिंग बनाने के लिए कैथरिन और क्रिस्टोफर ने उनके लिए जुला बना दिया रात में कोरिन सबसे मिलने के लिए आए क्वीन्स उसे कहते हैं हमें यहाँ पर नहीं रहना और बहुत ही बोर हो रहे थे उन्हें घर पर जाना था कोरिन उन्हें समझा दिया है कि तुम्हें कैथरिन और क्रिस्टोफर का सब को चीज़े सुननी चाहिए क्वीन्स मानते नहीं और हल्ला करने लग गए तब ही ऑलिविया आगे उसने जोर से एक ट्विन को मारा कहा कि इस घर में इस तरीके से चीज़े नहीं चलेगी कोरिन इस पर गुसा हो जाती है कहती है तुम मेरे बच्चों को हाथ नहीं लगा सकते वरना मैं यहाँ से चली जाऊंगी अलिविया ने कहा कि तुम्हें जो अच्छा लगे तुम कर सकती हो यह मेरा घर है और मेरी सब चीज़ी हाँ पर चलेगी उसने कोरिन को अपना शर्ट निकालने के लिए कहा इतने सालों बात कोरिन वापस आये तो इस वज़े से ओलिविया ने कोरिन को बहुत मारा था बच्चे भी यह देखकर डर जाते हैं ओलिविया ने कहा कि तुम सब बच्चे एक डेविल की संतान हो यह बात बहुत ही अजीब थी यही चीज़ कैथरीन वंडर गर दिया किसका क्या मतलब हुआ कोरिन ने उसे समझाया कि जब मैं चोटी थी तो मेरी मदर मुझे बहुत मारा करती थी तो इस वज़े से अपने फादर के बहुत ही क्लोस थी हमेशा मेरी मदर मेरे फादर को मेरे खिलाब बहुत ही अलग-अलग चीज़े पताय करती थी स्लोली स्लोली मेरे फादर भी काम में बीजी हो गए थे तो इस वज़े से मैं घर में अकिली पड़ गए तब ही मेरे फादर का हाफ ब्रेदर हमारे पास रहने के लिए आया तुकि उसकी मदर की डेथ हो गई थी यानि कि वो कोरिन का इंडारेक्टली अंकल था वो बहुत हैंडसम और काइन हांटेड था कोरिन और उसमें प्याल हो गया इन दोनोंने भाग कर शादी कर ली और इसे वज़े से इनकी फैमिली इन पर बहुत ज़्यादा कुछ साह हो गई थी फादर ने भी कोरिन को उनकी विल से निकाल लिया था अलिविया ने कोरिन को कहा था कि अगर तुमारे बच्चे हुए तो अबनॉर्मल होंगे पर इसा कुछ भी नहीं हुआ इसके बाद नेक सेन में देखते हैं ट्विन से के लिए क्रिस्टोफर गार्डन पेंट कर रहा था अलिविया ने कैठेन से पुछा क्यों ऊपर चल कह रहाँ है कैठेन कहती है के क्रिस्टोफर पेंट कर रहा है वह एक बहुत अच्छा पेंटर है ओलिवया पुछती है कब कभी उसने तुम्हारी पेंटिंग में आई है क्या तुम्हें कपड़े निकालने के लिए उसने कहा कैथरीन को एब बात बहुत ही confusing लगी All U.S. समझती थी जिस तरीके से कोरिन का अपने अंकल के साथ affair हुआ उसी तरीके से इन brother sister में भी कोई relationship हो सकती है अब इसके बात थोड़ी दिन बीट गए थे और कोरिन बच्चों को देखने के लिए आई ही नहीं वो आने के बाद कहती है कि मुझे पुरा time मेरे father के साथ ही बिताना पड़ा वो sailing गई थी उनके साथ picnic पर गई थी ये बात Catherine को अच्छी नहीं लगती उसने कहा एक मंद हो गया तुम हमें देखने के लिए आई ही नहीं तुम्हें जल्दी अपने father को मनाना चाहिए हमें भी बाहर जाना है हम इतने भी बुरे नहीं कि वो आपने खुद के grandchildren को accept ना करे कोरिन अब उन्हें सच बदाती है कहती कि मेरे father ने मुझे माफ किया पर एकी condition पर कि मुझे कोई भी बच्चे नहीं और वो उन्हें बच्चों के बारे में नहीं बता सकती फादर बुड़े है तो उनके मरने का इंतजार इन्हें करना पड़ेगा Catherine upset थी पर Christopher से समझाता है कि जल्द से ये टाइम भी गुजर जाएगा उनकी twin sister उनके पास आई और कहा कि कोरी मिल नहीं रहा वो high dance सी खेलते होए एक box में burn हो गया था इसे जल्दी से जाकर एक खोलते हैं तो unconscious हो चुका है Catherine ने उसे hot water में बहुत हीट किया उसके बहुत अच्छे से खैल रखती है इन्हें help करने के लिए कोई आया भी नहीं था इसके बाद और भी time गुजर जाता है अब directly Christmas आ चुका था Catherine ज़रा positively कहती है कि हमें Olivia के लिए gift बनाना चाहिए ये gift बनाने के बाद Olivia सिर्वे से देख लेती है और वेसे फेक कर चली गई कोरिन जब इन्हें मिलने के लिए आये तब बहुत सारे gift लेकर आये बच्चे बाहर की दुनिया मिस करते थे तो उनके लिए टिवी भी लेकर आती है उसने Catherine के लिए बहुत ही beautiful सा dress लाया हुआ था Catherine ने कहा कि dress बहन कर हम जाएंगे कहा हमेशा ऐसे hide होकर नहीं रह सकते है आज घर में Christmas की party थी तो Catherine और किस्टोफर दोनों आने की जित करते हैं इसके लिए मान गई उन्हें party में लेकर गई पर उपर के liquor cabinet में उन्हें बन करकर रखती है जहां से उस सिर्फ party देख सके एक bottle लेने के लिए olive उपर आई थी पर वो निकालती नहीं वो बच्चों को पकड़ी लेती है party में first time हम Corinne के फादर को देखते है वो बहुत ही बुड़े थे Corinne के फिर से family में आने से उन्हें बहुत अच्छा लगा था उसे एक बहुत एक्सपेंसिन एकलेस गिफ करते है party के बाद जब बच्चे हाँ से जा रहे थे तो Corinne को एक आदमी के साथ हो देखते है उसे कह रहा था कि हमारी life एक साथ स्टार्ट करने के लिए में रूख नहीं सकता उसे कही दूर लेकर जाना चाहता था कैथरीन को एक बाद अजीब लगी पर क्रिस्टोवर कहता है मदर अब अमीर होने वाली है उसके पीछे तो बहुत लोग होंगे कैथरीन अब रूम में चली गई पर क्रिस्टोवर आसपास घुमता रहता है जब कॉरिन को एबात पता चली तो बहुत ज़ादा गुश्सा हो जाती है क्रिस्टोवर के आने के बाद उसने उसे जोज से स्लैप किया अगली सुबा उने सौरी बोलने के लिए आई क्रिस्टोवर ने पूछा क्यो आदमी तुमारे साथ कौन था कॉरिन गयती को मेरे फादर का लौयर है हमें उसकी ज़रूत है हमें मेरी मंजिल के बहुत करीब हूँ उसे बहुत बुरा लगा कि उसने कल ये सब किया था वो गयती कि हम इस तरीके से नहीं रह सकते अगर हमारे पास पैसे नहीं तो क्या हुआ हम कहीं भी adjust कर लेंगे बच्चे सुनकर उसे कहने लग गए कि हम यहाँ पर रह सकते हैं जादा वरी मत करो एक्चुल में कोरिन उन्हें manopulate करने लग गई थी वो खुद इतनी लाल जी है तो कभी भी इस सब छोड़ कर नहीं जा सकती है एक दिन उपर क्रिस्टोफर लड़कियों के magazines देख रहा था कैथरिन जब यह उससे पूछती है तो छुपा लेता है इसके बारे में कैथरिन ने कोरिन से पूछा कोरिन ने कहा कि अब तुम लोग बड़े हो रहे हो तो यह अलग-अलग changes तो आने ही वाले है वो कैथरिन के लेक ड्रेस लेकर आती है जब यह ड्रेस कैथरिन पहन रही थी तो क्रिस्टोफर उससे देख लेता है यह ज़र awkward था तो भी Olivia यहाँ पर आ गए उसे लगता है कि इन दोनों में कुछ चल रहा था Olivia गुसा होकर कोरिन को पनिश करना चाहती थी उसके हेर्स कट करकर पर क्रिस्टोफर उसे मना करता है रात में Olivia ने कैथरिन के सर पर टार लगा दिया सुबाओने पर इसे निकालने के लिए वो बहुत ट्राय करते है पर निकाल नहीं पाते है कैथरिन क्रिस्टोफर ऐसे गहती है कि तुमारी कोई भी गलती नहीं थी तुम सिर्फ मुझे देख रहे थे कैथरिन के सर ने कहा कि तुम मेरे बहुत पास हो मैं हमेशा लड़कियों के बारे में ही सोचता रहता हूँ बसे लगता है कि कैथरिन बहुत ही beautiful है पर वो इस तरीके से सोचना नहीं चाहता कैथरीन के हैर से टार निकालने का कोई भी वे नहीं था तो उसने उसके सारे हैर्स कट कर दिया एक दिन कैथरीन जब डान्स प्रैक्टिस कर रही थी तो क्रिस्टफर और वो मस्ती करने लग गया ये गलत है ये रेलाइस करकर एक दूसरे से दूर हो जाते है आज कल ट्विन्स बाहर जाने का नाम भी नहीं लेते थे उन्होंने उन्हें खिलके में आकर बाहर जाने के लिए कहा पर फिर भी ओं मानते नहीं एक दो साल ये सब यही पर रहे है कैथरिन और क्रिस्टोफर को भी बाहर जाना था तो रात में एक रसी की मदद से नीचे उतर जाते है एक ब्यूटिफल से लेक के पास आया ये वंडर करते हैं क्या कोरिन उनके लिए कुछ करेगी वो उस पर अब ट्रस नहीं करते है कोरिन बच्चों से मिलने के लिए आई पर डारे लिए 4-5 मन्द के बाद वो बच्चों से कहती है कि मेरी शादी हो गई है वो हनिमून पर थी इसी वज़े से उनसे मिलने के लिए नहीं आ पाई क्रिस्टोफर कहता है कि ऐसा अब नहीं चलेगा दो साल हो गए हम यही पर बड़े हो रहे है वो इस तरीके से अब यहाँ पर नहीं रह सकते क्याथरिन ने कोरिन से पूछा कि तुमारे हस्बंड को हमारे बारे में पता भी है क्याथरिन कुछ भी नहीं बोली और यहाँ से उचली गई अलिविया के हाथो कोरिन उनके लिए स्वीट्स भेज देती है दोनर्स देखकर सब लोग बहुत खुश हो गए थे क्याथरिन ने क्रिस्टोफर से कहा अब हम यहाँ से निकल जाना चाहिए हमें बाद में कितने भी पैसे मिले पर हम इस तरीके से नहीं जी सकते है क्रिस्टोफर ने कहा कि हमें निकलने के लिए थोड़े पैसो की जरुवत पड़ेगी वो विंडो के पास खड़ा था तो आलिया उस पर बहुत चिलाती है वो उसे कभी भी उसके नाम से नहीं पुकारती तो क्रिस्टोफर कहता है मेरा मेरे फादर की तरह क्रिस्टोफर नाम है इस बात पर ओलिविया और भी ज़्यादा गुस्सा होगी उसे कोडे से बहुत मारती है कैथरिन ने क्रिस्टोफर की जखम देखी और ये दोनों किस कर लेते हैं अगले दीन ने दोनों करीब थे और ऑलिविया के तुम दोनों कर क्या रहे हो क्रिस्टोवर रोते रोते ऑलिविया के पैर में गिर गया कहता है कि मुझसे बहुत बड़ी भूल हुई है प्लीज मुझे माफ कर दो ऑलिविया गौड पर बहुत बिलीव करती थी उसने कहा अब हर रोज राद में जाकर घर से थोड़े-थोड़े पैसे निकालने लग गए ऐसे थोड़े-थोड़े पैसे चुराते हुए इनने बहुत टाइम लग सकता था पर इनके बास कोई आप्शन नहीं था एगरा जब यह ऐसे ही निकले हुए थे तो कोरिन का हजबन ट्रंक होकर सोया हुआ था कैथरीन उसके बाज गए वो क्यूरेस थी तो उसे किस कर लेती है इसके बाद वो पैसे लेकर रूम में आके बाहर क्रिस्टोफर फेंस को देख रहा था यह अभी अभी बनवाई गई थी और इस पर इलेक्ट्रिक का शौक पर लगवा रहे थे इस इलेक् कैथरीन थी उस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है गुस्से में एक दुसरे के साथ ही इंटिमेट हो गया कैथरीन क्रिस्टोफर से कहती है कि अगर तुम सहाओ तो हम यह सब चीज़े बन कर सकते हैं क्रिस्टोफर ने कहा कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ एक दिन इनका ट्विन ब्रदर बहुत ही ज़ादा बिमार हो गया यह बात उन्होंने कोरिन से कही पर फिर भी उसे हस्पिटल ले जाने के लिए मना कर रही थी तो इसके बाद ओलिवया ट्विन को हस्पिटल में लेकर गई अगली दिन ओलिवया इनके पास आई कहती कि कि रात में घर में जो भी ज्वेलरी होगी जितने भी पैसे होंगे सब लेकर यहां से भाग जाएंगे यही चोरी करते हुए मेड की बात उन्होंने सुने यहां की मेड भी चोरी कर रहे थे हैं वो गहते है कि कोरिन के फादर की मर जाने के बात अब वो स्लोली स्लोली सब मे बच्चो के बार में नहीं बताया था, उसका प्लान था कि बच्चो को हमेशा एटिक में ही रखेगी, क्रिस्टोफर जब उपर आया, तो उसकी छोटी सिस्टर की हालत जरा खराब थी, छोटी सिस्टर ने अपना डोनट एक माउस को खिलाया था, और माउस की डेथ होके, इस और सब लोगों को attic में जाने के लिए कहा, उन्हें पता था कि अलिवया को attic में जाने से डर लगता है, वो भी उसे घसिटे घसिटे वही पर लेकर गया, वो डोर बन कर देता है, और ये सब खिडकी से बाहर निकर गया, अलिवया वहां से नहीं जा पाई, उसकी हालत बहुत जादा खराब होगी, इन सब को भागता देग एक सरवन ने उन्हें देख लिया, क्रिस्टोफर उसे कहता है कि प्लीज हमें जाने तो, हम कोरिन के बेटे हैं, सरवन को भी पता चल गया कि यहाँ पर चल क्या रहा था, वो जाकर फेंस की electricity बन कर देता है, और ये सब यहाँ से भाग गये, कैथरिन हम से कहती है, अब हम उस प्लेस पर कभी भी नहीं जाएंगे, पर हमारी मुलाकात फिर से हमारी मदर से हो सकती है, मुझ में और क्रिस्टोफर की बीच में जो भी है, इस वज़े से कोरिन को हमेशा शेम में जीना पड़ेगा, यही उसके लिए सज़ होगी, परिस्टोफर के साथ हो न, यह कैथरिन का अपने मदर से लिया गया हुआ एक बदला था,